हेलो गाइस, आज हम अपे स्टैंड में ब्रेड रोल बनाएंगे। तो आइए बनाते हैं अपे स्टैंड में bread roll.
Bread roll बनाने के लिए ये हमने 2 उबले हुए आलू लिए हैं, इनको मैंने हाथ से मैश कर लिया है। 2 बड़े प्याज लिए हैं, इनको बारीक कट कर लिया है। 2 से 3 हरी मिर्च ली हैं, इनको मैंने कूट लिया है। और ये अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी मैंने कूट लिया है। ये एक छोटी कटोरी मैंने मटर लिए हैं, इसको बॉईल कर लिया है। और ये कुछ मसाले लिए हैं, लाल मिर्ची पाउडर चौथाई चम्मच, हल्दी चौथाई चम्मच, अमचूर पाउडर चौथाई चम्मच और नमक आधा चम्मच, धनिया पाउडर आधा चम्मच, काली मिर्च चौथाई चम्मच और ये गरम मसाला मैंने चौथाई चम्मच लिया है। ये ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, इसके मैंने किनारे कट कर लिए हैं। ये मैंने 12 पीस लिए हैं और ये मैंने ब्राउन ब्रेड ली है। तो आइए बनाते हैं।
ये मैंने एक सॉस पैन लिया है, अब मैं इसमें ऑयल डालूंगी। ये हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें चौथाई चम्मच जीरा डाल दूंगी और साथ ही चुटकी भर हींग भी डाल दूंगी मैं इसमें। जीरा हमारा चटक चुका है। अब मैं इसमें ये प्याज डाल दूंगी और प्याज को मैं हल्का ही भूनूंगी। अब मैं ये प्याज के साथ ही ये अदरक और हरी मिर्च डाल दूंगी और साथ ही मैं ये मटर के दाने भी डाल दूंगी इसमें। अब मैं इसमें ये मसाले ऐड कर दूंगी। अब मैं इसके अंदर ये आलू ऐड करूंगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूंगी मैं।
ये हमारा मसाला अच्छे से आलू के अंदर मिक्स हो चुका है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इस मसाले को मैं इस प्लेट के अंदर ही निकाल लूंगी और इसे थोड़ा सा ठंडा होने दूंगी। जब तक ये हमारा मसाला ठंडा होता है तब तक मैं अपने स्टैंड में घी लगा लेती हूँ। मैं इसमें घी लगाऊंगी, आप चाहे ऑयल भी लगा सकते हैं। ये हमारे अपने स्टैंड में घी लग चुका है। इसे मैंने गैस पे रख दिया है। मैं इसे स्लो गैस पे गर्म होने के लिए रख देती हूँ इतना। ये हमारा मसाला ठंडा हो चुका है और ये हमने ब्रेड ले ली है और ये मैंने पानी लिया है। ब्रेड को पानी के अंदर डिप कर लूंगी और इसे हाथ से अच्छे से निचोड़ लूंगी। और अब एक चम्मच की मदद से ये जो मैंने मसाला तैयार किया है इस मसाले को इसमें डालूंगी और इसके बॉल्स बनाकर रेडी कर लूंगी मैं। और ये इस प्रकार से मैं सारे बॉल्स बनाकर तैयार करूंगी और इन्हें मैं प्लेट में रखती जाऊंगी। ये बनाने में बहुत ही आसान है, आसानी से बनकर तैयार हो जाता है ये नाश्ता। और इसी प्रकार से मैं अपने सारे बॉल्स बनाकर तैयार कर लूंगी।
और ये हमारे सारे बॉल्स बनकर तैयार हो चुके हैं। और ये हमारा अप्पे स्टैंड गर्म हो चुका है। अब मैं इस बॉल्स को इसके अंदर रखूंगी। और ये हमारे बॉल सारे स्टैंड में लगा चुके हैं। अब इसे मैं स्लो गैस पे सिकने दूंगी। अब मैं ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा घी लगा दूंगी इस पे। ढक के सेकूंगी स्लो गैस पे 5 मिनट से लेके 10 मिनट तक। जब तक ये हमारे अप्पे सिकते हैं तब तक मैं चटनी तैयार कर लेती हूँ। ये मैंने एक छोटा प्याज लिया है, इसको मैंने कट कर लिया है। 5 हरी मिर्च ली हैं और ये पुदीना लिया है मैंने और एक नींबू का रस लिया है। अब मैं ये मिक्सी के जार में ये प्याज, हरी मिर्च और ये पुदीना के पत्ते डाल दूंगी मैं इसमें, और साथ ही ये नींबू का रस। 1 चम्मच मैं इसमें चीनी डालूंगी, नमक स्वाद अनुसार डालूंगी इसमें मैं। और अब मैं इसको पीसकर तैयार कर लेती हूँ। और ये हमारी चटनी पीसकर तैयार हो चुकी है। इसे मैं एक बाउल में निकाल लूंगी। अब मैं अपने bread roll चेक कर लेती हूँ और इनकी साइड चेंज करूंगी। ये देखो कितने अच्छे से सिके हैं। और इसे मैं फिर से 5 से 10 मिनट के लिए फिर से सिकने दूंगी। तो आइए चेक करते हैं।
ये कितने अच्छे से सिक्के तैयार हुए हैं। अब इन्हें मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। गैस को मैं बंद कर दूंगी। ये देखो कितने अच्छे से सिके हैं, बिल्कुल कम तेल में कितना बढ़िया नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। ये हमारे bread roll अप्पे स्टैंड में बनकर तैयार हो चुके हैं और ये एकदम बढ़िया बने हैं। मैं एक पीस आपको तोड़ के दिखाऊंगी कितना अच्छा नाश्ता बना है ये हमारा। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।